में हम लोग बात करने वाले हैं आज के होने वाले धमाकेदार मैच की, जो कि होने वाली है आपको Delhi women versus Mumbai Indian women के बीच में। दोस्तों बहुत ही अच्छी मैच है और आज का मैच में अगर आप देखोगे तो ऑलराउंडर परफॉर्मेंस का बहुत ही ज़्यादा दावेदार और बहुत ही ज़्यादा साथ होने वाला है। तो अगर आज का मैच आप खेलते हो तो ये वीडियो पूरा देखो, क्योंकि इस वीडियो में भाई बहुत ही ट्रिकी टीम बनने वाली है, ऐसा टीम बनने वाला है जो आप कभी सोच नहीं सकते थे। ठीक है, वीडियो को पूरा देखो इसी टाइप के वीडियो के लिए और हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चैनल सब्सक्राइब तो कर ही लेना। सो दोस्तों आज का जो मैच है आ, वो मैच है आपको Mumbai Indian versus Delhi women के बीच में। और दोस्तों यहाँ पे अगर बात की जाए तो पहले मैं आपको लास्ट मैच का विनिंग प्रूफ दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो फैंटेसी अखाड़ा में मैं ऑलमोस्ट मैच खेलता हूँ, तो इसका लिंक तुमको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप इसमें ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे तुम देखोगे तो last match Zimbabwe versus Netherland वाले मैंने खेली थी, इसको मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे तुम देख सकते हो कि मैच हुई थी, पंद्रह सौ रुपया फंसा के मैंने यहाँ पे अट्ठाईस सौ रुपया की अर्निंग कर ली थी। तो अगर मैं कर सकता हूँ तो तुम भी कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे देख लो, इसको भी देख लेते हैं। सो इसको मैं कट कर देता हूँ फ़िलहाल। एंड यहाँ देख सकते हो दो लीग खेली थी और दोनों लीग मैंने जीत लिया था। तो फिलहाल अब अब हम इसको साइड करते हैं एंड यहाँ पे बात करते हैं आज के मैच की। सो, इसको भी साइड कर देते हैं एंड आज की मैच देखते हैं। सो, यहाँ पे तुम देख सकते हो कि तुमको यहाँ पे प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं पहले दिल्ली कैपिटल की। तो playing eleven batting order wise है, तो आपको टीम क्रिएट करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मेग लर्निंग ओपनिंग करेंगे और शेफाली वर्मा के साथ हमेशा की तरह एलिसा कैप्से हो जाते हैं। और दोस्तों एलिसा कैप्से यार ये बस छोटा सा नाम नहीं है, बहुत ही बड़ा सा नाम है और गजब यार, मेरे हिसाब से चार विकेट इन्होंने लिए थे लास्ट मैच में। उसके बाद यहीं पर नहीं रुकी थी, बैटिंग में भी इन्होंने अपने टीम को विनिंग करवाई थी, मतलब कि जब तक ये बैटिंग की थी तब तक इनकी टीम विन कर गई। जेमिया रिडोर्फ यार दो मैच मैंने देखा है वुमेन वाली और दोनों में ऑलमोस्ट ये फ्लॉप रहे हैं। जीरो मैंने साइन लगाया है बट जीरो नहीं, कुछ रन बना के ऑलमोस्ट ये फ्लॉप रहे हैं। मरजबीन काम भी कुछ कर नहीं पा रहे, बॉलिंग बैटिंग दोनों में साथ नहीं निभा रही है। तानिया भाटिया भी ऑलमोस्ट वही है। जय जोनासन बॉलिंग अच्छा है, बैटिंग इनका उतना आ नहीं रहा है। राधा यादव कमेंट्री अगर मैं इनका सुन रहा था तो आकाश चोपड़ा कमेंटेटर थे, तो बोल रहे थे कि बॉलिंग अच्छा नहीं करा रहे, बॉलिंग अच्छा नहीं करा रहे, यहाँ ढीला बॉल फेंक रहे, बट विकेट इनको मिल रही थी। तो कमेंटर सुनने में मज़ा भी आ रहा था, क्योंकि एक तरफ से तो वो लोग इनकी बुराई कर रहे थे, दूसरी तरफ से कंटिन्यू यही एक बंदा है जो विकेट निकाले जा रहा था, राधा यादव। ठीक है, तो अगर आपको लगता है तो आप इनको फिर से ले सकते हो। सो uh, मेरा कहने का मतलब ये है कि कमेंटेटर पे आप ध्यान नहीं दो, आप देखो जिसको विकेट मिल रहा है उस पर जाओ। ठीक है, अरुंधति रेड्डी, शिखा पांडे और पूनम यादव तीनों अच्छे बॉलर हैं और देखते हैं कि इसको हम अपने टीम में शामिल करेंगे। सो, आगे की बात करते हैं मुंबई इंडियन की। तो मुंबई इंडियन में यहाँ पे देखोगे तो हैली मैथ्यू वेस्ट इंडीज़ की प्लेयर है और अच्छे प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। यशिका भाटिया विकेट कीपर है और नेटी साइचर, नेटी साइचर के बारे में तो आपको पता ही होगा, अच्छे प्लेयर है और बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। और इस आज के मैच में शायद मैं इनको कैप्टन भी लेने वाला हूँ। हरमनप्रीत कौर हो जाते हैं और टीम की कैप्टन।
बट कुछ कर नहीं पा रहे हैं। Amira Kerr, Pooja Vastrakar, it's wrong, Amanjot Kaur, Humaira Kazi, Jintin Kalita और सैका इसाक। सो, ये प्लेइंग इलेवन हो जाती है बैटिंग ऑर्डर वाइज है, फिर से बोल रहा हूँ। तो कोई भी टीम बनाने से पहले हमें पिच के बारे में पता होना चाहिए, कंपैरिजन टीम के बारे में पता होना चाहिए और कौन सा टीम जीतेगी ये भी पता होना चाहिए, जिसके बाद हम टीम क्रिएट करने में आसानी होती है। क्योंकि जो टीम हारने वाली होगी उसमें से कम से कम प्लेयर लेना है, जो टीम जीतने वाली होगी उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर लेना है। सिंपल है, जीत का यही फॉर्मूला है, इसमें कोई पी एच डी नहीं है, कोई भी टीम बना सकता है और कोई भी जीत सकता है। सो, यहाँ पे देखोगे तो पिच की बात की जाए तो पिच है मुंबई में होने वाला है बेलवोरिन स्टेडियम में। Brabourne stadium batting friendly pitch है, एक सौ सत्तावन रन तक लग सकते हैं। वुमेन की बता रहा हूँ, सोचो अगर ये मेंस का होता तो दो सौ या फिर एक सौ नब्बे, मेंस के लिए एक सौ नब्बे एवरेज होता है और इनके लिए एक सौ सत्तावन तक एवरेज होता है, ठीक है। तो एवरेज इतना रन लग सकते हैं और अगर कोई अटैकिंग प्लेयर अच्छा परफॉर्म कर देता है तो एक सौ सत्तर, मैक्सिमम एक सौ सत्तर। विन क्लाउड फ्यू क्लाउड है बट ठीक चलेगा, मैच में कोई भी बारिश की संभावना तो नहीं दिखने को मिल रही है। Then आगे की बात करते हैं टीम कंपैरिजन की। सो टीम कंपैरिजन की अगर बात की जाए तो यहाँ पे देखोगे ये पिछला कुछ पाँच मैच का रिकॉर्ड है, ठीक है, पाँच मैच का रिकॉर्ड है। तो यहाँ पे दिल्ली ने पिछला जो पाँच मैच खेला है उसमें है आपको win win loss win win, यानी कि दो मैच जीतती है, फिर एक मैच हारती है, फिर दो मैच जीतती है, फिर एक मैच हारती है। कभी कभी आपको ये सिनेरियो पे जाना पड़ता है क्योंकि ये सब सिनेरियो काम कर जाती है दोस्तों, सही सुना आपने, ये सब काम करती है। मैंने बहुत सारा ट्राई किया है और इस सिनेरियो की अगर बात की जाए तो आज का जो मैच है वो मैच दिल्ली हारने वाली है। ओके, इसके बावजूद बट फाइनल मैच में ऐसा नहीं होता है, बट कभी कभी तुक्का चल जाता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और क्रिकेट में ये चीज़ मैंने हमेशा देखा है, तुक्का चल जाती है। उसके बाद यहीं पर अगर मुंबई इंडियन की बात की जाए तो विन विन लॉस लॉस, तो इसके हिसाब से अगला मैच जो मुंबई इंडियन का है वो विन विन इसके रेशियो से, चूंकि ये दो मैच जीतती है, फिर दो मैच हारती है, फिर दो मैच जीतती है, इसके हिसाब से आज का मैच मुंबई इंडियन जीतने वाली है। तो देखो देखो दोस्तों इसका सिनेरियो क्या बोलता है। ओके, बाकी हम लोग बात करते हैं, ये तो तुक्का की बात हो गई, अब कंफर्म बात करते हैं कि किसके जीतने के चांसेस ज़्यादा है। तो पिच रिपोर्ट तो मैंने आपको बताया एंड विनिंग prediction भी मुंबई इंडियन ही है, ठीक है। मुंबई में मैच है, पहला तो इनका होम ग्राउंड का मिलेगा कि होम ग्राउंड में ये लोग खेल रहे हैं। बैटिंग पिच बिल्कुल भी नहीं है, ये पिच बॉलिंग को सपोर्ट करेगी। बैलेंस पिच है एक सौ परसेंट, मतलब बैटिंग बॉलिंग दोनों को सपोर्ट करेगी। बॉलिंग पिच भी नहीं है, ना ही बैटिंग पिच है, यानी कि बैलेंस पिच है। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने ऐसा क्यों बोला कि आज के मैच में हम ऑलराउंडर भर भर के लेने वाले हैं, ठीक है। टीम ग्रेड का डिजाइन मैं आपको बताऊंगा। पेस बॉलिंग को पचास परसेंट, पचास परसेंट स्पिन बॉलर को, मतलब कि आप बॉल कॉम्बिनेशन के हिसाब से टीम बना सकते हो। ऐसा नहीं कि पेसर को ही विकेट मिलते हैं या फिर स्पिनर को ही विकेट मिलते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे मेरी playing eleven plus match report हो जाती है। चलिए टीम देखते हैं। एंड अब देखो दोस्तों, वीडियो मैं करीबन आठ घंटे पहले बना रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि फाइनल टीम ये नहीं होने वाली है। फाइनल टीम आपको टॉस के बाद आएगी। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो, I think display छोटा है बट कोई बात नहीं, आप देख लेना। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। तो अब ठीक है, एंड इसको साइड कर लेते हैं। एंड हाँ, फैंटेसी अखाड़ा में ज्वाइन कर लेना, ये मैंने आपको इसलिए बताया, इसमें मैंने आपको विनिंग प्रूफ बताया। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक होगा, रेफर कोड भी होगा, ज्वाइन कर लेना। मैं इसमें खेलता हूँ और विनिंग प्रूफ मैं आपको हमेशा देते रहता हूँ। तो टीम मैंने बनाया है dream eleven में, चूँकि dream eleven में ही टीम देनी ज़रूरी होती है, चूँकि ऑलमोस्ट लोग dream eleven में ही खेलते हैं, तो मैं इसमें ही टीम देता हूँ। मैं भले किसी में खेलूँ, मैं आपको टीम इसी में बताता हूँ। तो मैच पे क्लिक करते हैं, then my team edit. यहाँ पे बात की जाए तो विकेट कीपर के तौर पे मैंने भाटिया को लिया है। भाटिया भले ही थोड़ा सा नीचे बैटिंग करने आते हैं, यहाँ पे मैं आपको भी दिखाता हूँ जिससे क्या हो कि आपको टीम बनाने में ज़्यादा हेल्प मिले। यहाँ पे देखो वाई भाटिया ये रहा, यहाँ देख सकते हो। इनको मैंने विकेट कीपर पे लिया है क्योंकि और कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। आ, इनके अलावा एक टी भाटिया है जिसको आप चाहो तो ग्रैंड लीग में ट्राई करो, क्योंकि स्मॉल लीग में इनका कोई चांस नहीं है। बैटिंग सेक्शन की बात करते हैं तो दो बैट्समैन लिया है, बट बहुत से एप्लीकेशन ऐसे होते हैं जिसमें आपको मिनिमम तीन बैट्समैन तो लेने ही पड़ते हैं। तो मैं आपको ऑप्शन बता देता हूँ। मेग लर्निंग हो जाते हैं, हरमनप्रीत कौर हो जाते हैं। हरमनप्रीत कौर यहाँ की कैप्टन है और मेग लर्निंग ओपनिंग करती है। एंड उसके बाद एक अगर आपको और प्लेयर लेना हो तो आप जेमिया रुडोल्फ के साथ जा सकते हो, ठीक है। जेमिया रुडोल्फ, चूँकि ये बंदा ड्रॉप करने लायक नहीं है। अगर आपको तीन प्लेयर लेना हो तो तीसरा ऑप्शन जेमिया रुडोल्फ ही होंगे। और किसको ड्रॉप करना है ये भी मैं आपको आगे बता दे दूँगा, don't worry. अब देखो दोस्तों, मैंने ऐसा क्यों कहा था कि मैं आज के मैच में ऑलराउंडर भर भर के लेने वाला हूँ, क्योंकि पिच जो है ना, ना तो ये बैटिंग सपोर्ट करती है ना ये बॉलिंग सपोर्ट करती है, मतलब कि न्यूट्रल पिच है। एंड ह्यूमन मैच अगर आप देखोगे उसका पुराना रिकॉर्ड, तो ह्यूमन मैच में क्या हो रहा है कि जो ऑलराउंडर है ना वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। मतलब कि पूरे मैंने I P L में देखा है ओनली ऑलराउंडर का ही ये मैच चला है, ऑलराउंडर की अच्छी भूमिका रही है पूरे मैच में, ठीक है। सो जितनी ज़्यादा हो सके आप ऑलराउंडर चूज करो। Then जनासन को लिया है, बस ऐसा तुक्का पे नहीं लिया है मैंने, मतलब कि रिकॉर्ड देखने के बाद लिया है। जनासन को लिया है आ, और इनका परसेंटेज देखो, मैथ्यू को लिया है, साइचर को लिया है, मर्जबिन कैम को लिया है, अमीरा केर को लिया है एंड कैप्सी को लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि ये सिर्फ मेरा प्रेडिक्शन नहीं है कि वुमेन अच्छा परफॉर्म कर रही है ऑलराउंडर।
Almost seventy nine percent, fifty nine percent, ninety two percent, ninety three, seventy two, मतलब कि ऑलमोस्ट लोग जा रहे हैं इनके ही साथ, देख सकते हो। मतलब कि सब लोगों ने इन्हीं को भर भर के लिया है ऑलराउंडर में, मतलब कि ये जो छः प्लेयर है, छः प्लेयर को ऑलमोस्ट लोगों ने लिया है। ओके, अब यहाँ पे बात आती है कि भाई अगर आपको एक बैट्समैन एक्स्ट्रा लेना है तो किसी एक को तो ड्रॉप करना पड़ेगा। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि किसी एक को ड्रॉप करना हो तो आप रिस्क ले सकते हो अमीरा केर पे, ओनली ये बॉलिंग करती है, ठीक है। मर्जबिन कैंप पे रिस्क ले सकते हो, क्योंकि ना तो मैं इनको अच्छा बैटिंग देख रहा हूँ ना ही बॉलिंग देख रहा हूँ। भले ही इक्यानवे परसेंट लोगों ने इनको लिया हो, बट अगर आप ऐसे एप्लीकेशन में खेलते हो जिसमें तीन को ही लेना हो बैट्समैन, तो आप एक को ड्रॉप कर सकते हो। वो प्लेयर हो सकता है मर्जबिन कैम्प, नहीं तो हेली मैथ्यू भी हो सकता है, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ का प्लेयर तुक्का प्लेयर मैं मानता हूँ। बॉलिंग की बात कर लेते हैं। बॉलर में तो दोस्तों चूँकि ऑलराउंडर ही ऑलमोस्ट सब बॉलर होते हैं, तो बॉलर जो इंपॉर्टेंट बॉलर होंगे जो डेथ ओवर में बॉलिंग करा उनको ले लो, जैसे कि सक हक हो जाते हैं, एस हक एंड I Wong हो जाते हैं, ठीक है। बट बहुत से ऐसे एप्लीकेशन हैं जिसमें आपको तीन बॉलर भी लेना पड़ता है, बट अब ऐसा कोई नहीं है, बहुत ही कम एप्लीकेशन है बट है। तो शिखा पांडे को आप ले लेना या फिर राधा यादव को ले लेना, ठीक है। तो ये तीन ऑप्शन मैंने आपको बता दिया। कैप्टन वाइस कैप्टन देखते हैं, टीम प्रीव्यू। तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा डिस्प्ले आया है। भाटिया को यहाँ पे यहाँ पे एक सेकेंड दोस्तों, मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। ओके, सो भाटिया को मैंने यहाँ पे विकेट कीपर के तौर पे लिया है। मेग लर्निंग और हम हरमनप्रीत कौर हो जाते हैं, and Jonassen, Hayley Matthew, Nettie Saicher, Marizanne Kapp, and उसके बाद अमीरा केल, कैप्सी, सैफ हक, आई वोंग। कैप्टन में देख लो साइचर और हेली मैथ्यू बेस्ट ऑप्शन होंगे, बट अगर आप कुछ चेंज करना चाहो तो चेंज ऑप्शन भी हमेशा मेरे पास अवेलेबल रहता है। तो चेंज ऑप्शन में आप एलिसा कैप्सी कहाँ गई, ये रही एलिसा कैप्सी को कैप्टन लो, क्योंकि लास्ट मैच में मैंने इनको ही लिया था और जीता था। तो अगर आप एक बार इनसे जीत सकते हो तो दूसरी बार इनसे हारने का भी काबिलियत रखो। तो मैं इनके साथ भी हो सके तो टॉस होने से पहले चला जाऊंगा। और हाँ, फाइनल टीम ये नहीं है, अभी मैच में बहुत टाइम बचा हुआ, सात आठ घंटे है। तो टेलीग्राम पे एक बार ज्वाइन हो जाओ मेरे, वहाँ पर आपको फाइनल टीम मिल जाती है। वॉइस कैप्टन देख लो, कैप्टन तो मैंने आपको एक ऑप्शन बताया। वॉइस कैप्टन की बात की जाए तो जनासन, मेग लर्निंग के साथ आप जा सकते हो, ठीक है। हाईएस्ट स्कॉलर है मेग लर्निंग, तो इनके साथ आप जा सकते हो। एंड हरमनप्रीत कौर अब तो फॉर्म में आ ही जाएगी मुझे लग रहा है, तो आप इनके साथ भी जा सकते हो। बट कुछ ग्रैंड लीग ऑप्शन भी होते हैं जिसको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं इस वीडियो में, बाय बाय।